आज हम लोग वर्ड फैमली यानि शब्द परिवार में क्या सा पढ़ने वाले हैं? लेट्स हाव आ लुक यू एस ए इसको हम दो तरह से प्रणांसियेशन करते हैं नाउन के तरह इसे हम यूस बोलते हैं और वर्व के तरह जब इसका प्रियोग करते हैं तब इसे हम यूस बोलते हैं क्या मैं आपके कलम का इस्तेमाल कर सकता हूँ? ठीक, use means प्रियोग, इस्तेमाल, उप्योग और use means प्रियोग करना, इस्तेमाल करना, उप्योग करना use अपना रूप बदलता भी है, use बदल कर used, using, लेकिन use बदल कर using या used नहीं होता आगे देखिए, useful यह adjective है, useful means उप्योगी या लावदायक ठीक, यह दैनिक जीवन में बड़ा लावदायक है, लावकारी है, it's very useful in our day-to-day life आगे है, usefulness, उप्योगिता, क्या उप्योगिता है इसकी, what is its usefulness, यह noun वाला form है, abstract noun ठीक, अब usefulness का opposite, उल्टा क्या है, uselessness, अनुप्योगिता, यह भी noun है useless, adjective, अनुप्योगि या बेकार, यह बेकार की चीज़ है, it's useless ठीक, आगे है, अब useless का opposite यहाँ पर है, useful, useful, useless, usefulness, uselessness uses, यह भी noun है, abstract noun, uses का मतलब भी प्रियोग this word has been in common uses for a long time, लंबे समय से यह शब्द, सामान प्रियोग में है देखिए, use means भी प्रियोग, usage means भी प्रियोग, noun के तरह, और use जदी बोले, तह यह, verb के तरह प्रियोग हुआ ठेक, इसी तरह के words, phrases, sentences, सीखते रहिए, channel को subscribe कीजिए, video को like कीजिए, share कीजिए